भारत के महान उद्ध्योग पती समाज सेवी और लाखों लोगों के प्रेणा सरोत रतन टाटा के निधन से पूरे देश में शोक की लहर है उन्होंने नकेवल भारतिय उद्ध्योग जगत में बलकि सामाजिक सेवाओं में भी अपनी गहरी छाप छोड़ी उन्होंने 9 अक्टूबर राज साड़े ग्यारा बजे मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में अपनी अंतिम सांस ली रतन टाटा का नाम भारतिय उद्ध्योग जगत में एक महानायक के रूप में लिया जाता है उन्होंने टाटा समूह को एक नई उचाई तक पहुँचाया और उनकी समाद सेवा की भावना ने लाखों लोगों की जिन्दगियों को बेहतर बनाया 86 साल की उम्र में उनका निधन एक युग के अंत की तरह है रतन टाटा पारसी समूधाय से आते हैं लेकिन उनका अंतिम संसकार पारसी रीतिरी वाजों से नहीं बल्कि हिंदू परमपराओं के अनुसार किया गया लेकिन उनका अंतिम संसकार पारसी परमपरा से क्यों नहीं किया गया ये आगे बताएंगे लेकिन पहले जानते हैं पारसी समुदाय के लोगों के अन्तिम संसकार की अनोखी और खास परंपरा क्या है जिसमें शरीर को जलाया नहीं बलकि प्रकृती के हवाले किया जाता है पारसी धर्म यानी जोरोस्ट्रिनिजम में अन्तिम संसकार को दोख में नाशिनी कहा जाता है ये पारसी धर्म के जर्थुस्त्र की शिक्षाओं पर आधारित है जो प्रकृती और उसके सभी तत्वों अगनी जल धर्ती को पवित्र मानते हैं इसलिए शव को जलाया या दफनाया नहीं जाता शरीर को एक विशेश स्थान जिसे टावर ओफ साइलेंस कहा जाता है वहां ले जाया जाता है ये टावर आम तोर पर उची पहाड़ियों पर बने होते हैं ताकि शव को खुले आकाश के नीचे रखा जा सके शव को एक गोलाकार ढाचे यानि टावर ओफ साइलेंस के उपर रखा जाता है ताकि प्रकृती के तत्वों के जरिये उसका प्राकृतिक निप्टारा हो सके वहां गिद्ध जैसे पक्षी शव को खा जाते हैं जिससे शरीर प्राकृतिक रूप से विगटित हो जाता है इ अब शरीर धीरे धीरे नश्ट हो जाता है और कुछ महीनों बाद जो हड्डियां वस्ती हैं उन्हें टावर ओफ साइलेंस के केंदर में बने एक गड़े में रख दिया जाता है जहां वो धीरे धीरे मिट्टी में बदल जाती हैं ये प्रथा पार्सी धर्म के मुख्य धान्तों में से एक है जिसमें प्रकृती के प्रती सम्मान दिखाया जाता है पार्सी अंतिम संसकार की प्रक्रिया बड़ी ही सरल और शांति पूर्ण होती हैं सबसे पहले शव को नहला दुला कर सफेद कपड़ों में लपेटा जाता है इसके बाद शव को एक धार्मिक ज जीवन का अंत नहीं माना जाता बलकि इसे प्रकृति में वापस लोटने की प्रक्रिया के रूप में देखा जाता है। ये परंपरा जमीन, पानी और अगनी को अपवित्र न करने की उनकी गहरी आस्था को दर्शाती है। इसे प्राकृतिक देहदान के रूप में भी समझा जा सकता है, जहां शरीर को पक्षियों और प्राकृतिक प्रक्रियाओं के हवाले किया जाता है। पारसी समुदाय की माननेताओं के अनुसार इससे न केवल प्रकृति सुरक्षित रहती है, बलकि ये आत्मा की शान्ती और पवित्रता को बनाए रखने में भी सहायक होता है। तो ये था पारसी धर्म के अन्तिम संसकार का अनोखा तरीका जो सदियों से चला आ रहा है और प्रकृति के साथ संतुलन बनाए रखने की गहरी आस्था को दर्शाता है। लेकिन पारसी माननेताओं के उलट रतन टाटा का अन्तिम संसकार हिंदू रीती रिवाजों से क्यूं तो इसके पीछे सबसे बड़ी वजा है कि आधुनिक समय में गिद्धों की संख्या में भारी कमी आई है जिससे पारसी अन्तिम संसकार की इस प्राचीन प्रक्रिया को चुनोती का सामना करना पड़ रहा है मुंबई में कई पारसी परिवार अव विद्युच शवदाह की ओर भी रुख कर रहे हैं ताटा संस के पूर्व चेयरमेन साइरस मिस्तरी की सडग दुरगटना में मौत के बाद उनका अंतिम संसकार पारसीयों के बनाए हजार रह गई इसके चलते पारसी समुदाए के बीच अंतिम संसकार का तरीका बदला दो हजार इकीस में हुए एक सर्वे के मुताबिक दुनिया में पारसीयों की तादाद दो लाख से भी कम है इस समुदाए को अंतिम संसकार की अनोखी परंपरा के चलते दुनिया भर मे मुश्किल का सामना करना पड़ता है टावर ओफ साइलेंस के लिए सही जगह नहीं मिलने और खास कर भारत में गिद्ध जैसे पक्षियों के आस्मान से गायब हो जाने के चलते पिछले कुछ सालों में पार्सी लोगों ने अपने अंतिम संसकार के तरीके में बदलाव शुरू किया है तो इस वजह से रतन टाटा का अंतिम संसकार हिंदू रीतीरी वाजों से किया गया रतन टाटा जैसे महान व्यक्ति का जाना हमारे देश के लिए एक बड़ी क्षती है लेकिन उनकी विरासत और उनके आदर्श हमेशा जीवित रहेंगे